नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव अग्रवाल और स्वागत है आपका InfoTalks पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे YouTube thumbnail बनाना और मैं आपको ऐसे 3 इंपॉर्टेंट फैक्टर्स बताऊंगा जिनसे आप एक बहुत ही बढ़िया YouTube thumbnail बना सकते हो और YouTube पे थंबनेल का क्या रोल होता है अपने वीडियो को रैंक कराने में, इस बारे में भी हम आज जानेंगे। इसके अलावा गाइज हम चलेंगे कैनवा पे और एक YouTube thumbnail बना के देखेंगे बहुत ही फास्ट। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ये कैनवा की कंप्लीट सीरीज है जिसमें मैं आपको अलग अलग वीडियोस में अलग अलग चीजें बना के बता रहा हूं। तो आज हम देखेंगे YouTube का थंबनेल, आप कितने फटाफट एक बढ़िया thumbnail YouTube का डिजाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा फीचर कैनवा का जिससे कि आप मान लीजिए कैनवा पे कुछ वर्क कर रहे हैं और आप उसमें कुछ एडिट कराना चाहते हैं या फिर आप वो पर्टिकुलर वर्क किसी और को देना चाहते हैं, वो अपने कैनवा से उसको एडिट कर पाए, तो उसका भी कैनवा में एक फीचर होता है। आपने कोई ग्राफिक्स डिजाइन करा और आपने उसको किसी और से शेयर कर दिया, तो वो जब उस शेयरिंग लिंक को अपने कैनवा में ओपन करेगा, उसके बाद जो भी वर्क उसमें करेगा वो सारा का सारा ऑटोमेटिकली आपके कैनवा में एडिट हो जाएगा। और गाइस इतना ही नहीं, मैं आप लोगों को देने वाला हूं 5 YouTube thumbnail के टेम्पलेट्स जिसका यूज करके आप बढ़िया टेम्पलेट अपने बना सकते हैं। तो गाइस ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मैं बताऊंगा अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ले जा करके, बट उससे पहले हम जानेंगे वो 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और थंबनेल क्यों जरूरी है एक YouTube video को रैंक कराने में। तो गाइस जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं उन लोगों के लिए मैं ये बताना चाहूंगा कि InfoTalks के जरिए हम लेके आते हैं ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन, ट्यूटोरियल्स, टिप्स, लर्निंग जिसका यूज करके आप अपने कैरियर में आगे बढ़ सकते हैं और नए स्किल सीख के बहुत सारा पैसा भी कमा सकते हैं। तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक में हमारी एक कम्युनिटी है गो गेटर्स VIP, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, आप उसको जरूर ज्वाइन करें। और अभी तक आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसको तुरंत सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे और भी काम के वीडियोस लेके आने वाला हूं और मैं नहीं चाहता कि उसमें से कोई भी वीडियो आप मिस करें। तो आइए गाइस शुरू करते हैं। गाइस अगर आपने कभी ध्यान दिया हो, जब भी आप YouTube पे वीडियोस देखते हो तो दो तरह से होता है। अगर मुझे कोई स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना है तो वो टॉपिक मैं YouTube की सर्च बार में टाइप करता हूं और उससे रिलेटेड सारे वीडियोस हमारे पास आ जाते हैं। तो उसमें भी जब मेरे को सर्च करना होता है कि किस वीडियो को देखना है तो सबसे पहला जो हमारा अटेंशन जाता है वो जाता है थंबनेल के ऊपर और जो टाइटल दिया गया है उसके ऊपर। तो थंबनेल क्योंकि टाइटल से थोड़ा सा प्रोमिनेंट दिखता है, इमेज होती है, तो सबसे पहले हम उसी को कंसिडर करते हैं। तो थंबनेल डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको YouTube video के सिलेक्शन के अंदर। और दूसरा, मान लीजिए कोई स्पेसिफिक टॉपिक हमको नहीं पता है तो हम ऐसे ही स्क्रॉल कर रहे हैं YouTube को, और स्क्रॉल करते टाइम जो थंबनेल हमें अट्रैक्टिव लगेगा हम ज़रूर उसको क्लिक करके देखेंगे। तो इससे हमारा क्लिक थ्रू रेट बढ़ता है और अगर हमारे वीडियो का कंटेंट अच्छा है तो उससे हमारा वॉच टाइम बढ़ता है। और ये अकेले दो फैक्टर्स ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके YouTube video को वायरल करने के लिए। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जिसका YouTube channel पे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं उसी का वीडियो वायरल होता है, बट इसका अपोजिट होता है। जब वीडियोस वायरल हो जाते हैं तो आपके सब्सक्राइबर्स ऑटोमेटिकली बनने लगते हैं। तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अट्रैक्टिव थंबनेल और दूसरा है आपका कंटेंट। तो आज हम डिस्कस करेंगे थंबनेल के बारे में और उसके जो तीन फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं एक बढ़िया थंबनेल बनाने के लिए, उनमें से एक फैक्टर ये है कि आपका जो टेक्स्ट है उसके अंदर वो कम से कम होना चाहिए। दूसरा फैक्टर है आपका जो टेक्स्ट है वो बोल्ड होना चाहिए। और तीसरी चीज है, अगर पॉसिबल हो तो उसमें आप अपनी इमेज लगाइए, अदरवाइज कोई और एक बड़ी इमेज लगाइए जिससे कि वो प्रोमिनेंटली दिखे। गाइस, क्योंकि जब भी हम मोबाइल के स्क्रीन पे, क्योंकि बहुत छोटा स्क्रीन होता है मोबाइल का और छोटे छोटे थंबनेल उस पर दिखते हैं, तो उसके अंदर अगर आप कुछ भी बहुत छोटा लिखेंगे तो वो ना तो समझ में आएगा और ना दिखेगा। तो इसीलिए अगर हम उस चीज़ को बोल्ड रखते हैं तो वो बहुत इजीली अटेंशन कैच करता है। और एक और टिप गाइस, इसमें ज़रूरी नहीं है, बहुत से लोग सोचते हैं कि जो हमने टाइटल रखा है वीडियो का सेम हम पूरा थंबनेल पे डाल देंगे। आप उसके अंदर से कुछ पार्ट ले सकते हो और वो पार्ट जो उसके सारा मीनिंग कन्वे करता हो। तो गाइज चलते हैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं किस तरीके से हम फटाफट एक YouTube का थंबनेल बनाते हैं, और भी जो मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया है आपको मैं बताऊंगा। तो गाइज ये है कैनवा, और कैनवा में मुझे एक नया ग्राफिक्स बनाना है तो उसके लिए मैं क्लिक करूंगा क्रिएट अ डिजाइन पे। तो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे YouTube। YouTube type करने के बाद आपके पास आएगा youtube thumbnail. तो गाइज ये मेरा कैनवास आ गया है और अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे टेम्पलेट्स आ रहे हैं। तो गाइज इन टेम्पलेट्स के अंदर आपको देखिए बहुत सारे तरह के टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। अगर आपका म्यूजिक से रिलेटेड youtube का वीडियो है तो उसके थंबनेल्स के आइडियाज मिल जाएंगे, फूड से रिलेटेड है, ब्यूटी से रिलेटेड है, कुछ आपको ट्यूटोरियल बनाने हैं उससे रिलेटेड है, तो इस तरह के बहुत सारे आइडियाज मिल जाएंगे। तो आज हम जो एक टॉपिक ले रहे हैं जिसके लिए थंबनेल बना रहे हैं वो है मेडिटेशन। तो हमारा कुछ कीवर्ड इस तरीके से है, जो हमारा टाइटल है वो है हमारा 5 benefits of meditation and how to practice. तो उसके लिए हम इसमें से कोई टेम्पलेट ले लेते हैं। जैसे ये टेम्पलेट गाइस दिख रहा है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस ये टेम्पलेट हमारा आ गया। अब हमें इसमें चेंजेस करने हैं, तो बहुत सिंपल है। पहले हम इसका टेक्स्ट चेंज कर लेते हैं।
तो गाइस टेक्स्ट को चेंज करने के बाद आपको थोड़ा सा इसमें एडजस्टमेंट करना होगा, कुछ फॉन्ट कलर आप इसके अंदर चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मेडिटेशन फिक्स नहीं हो रहा है तो उसके दो तरीके हैं। एक तो मैं फॉन्ट छोटा कर सकता हूँ, बट क्योंकि जैसा मैंने आप लोगों को बोला कि फॉन्ट थोड़ा बड़ा रहना चाहिए जिससे कि वो क्लियरली विजिबल होता है, तो हम इसमें फॉन्ट नहीं छोटा करेंगे। इनफैक्ट हम कुछ जो प्लेसमेंट है उसको हम चेंज कर देंगे। इसके बैकग्राउंड के प्लेसमेंट को हम थोड़ा सा बड़ा कर देंगे जिससे कि ये पर्टिकुलर टेक्स्ट इजीली इसके अंदर पूरा का पूरा आ जाए। गाइस हम इसके अंदर थोड़ा स्पेसिंग बढ़ा सकते हैं, लाइन स्पेसिंग बढ़ाएंगे तो ये थोड़ा दूर हो जाएगा। और इसके बाद हम इसका कुछ फॉन्ट चेंज कर लेते हैं। गाइस हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से। तो ये गाइस हो गया हमारा टेक्स्ट। अब मैं ये इमेज नहीं चाहता तो मैं कुछ और इमेज इसमें चाहता हूँ, तो हम आएंगे फोटोज पे और फोटोज में मैं सर्च करूंगा मेडिटेशन। तो गाइस इस इमेज को हम पिक कर लेते हैं यहाँ पे और इसको यहाँ पे ला करके हम अपने साइज के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेंगे। अब ये इमेज मेरी इसके ऊपर आ गई है तो हम इसकी पोजीशनिंग चेंज करके इसको टू बैक ले जाएंगे तो ये इमेज बैक में चली जाएगी। और बैक में ले जाने के बाद थोड़ा सा और मैं इसको एडजस्ट कर दूंगा। तो आपने देखा कि किस तरीके से इतनी जल्दी हमने एक YouTube का थंबनेल तैयार कर दिया। और एक बार आपका थंबनेल तैयार हो गया है तो आपको सिंपल इसको यहाँ आके डाउनलोड पे क्लिक करना है और आप इसको PNG format में, JPG दोनों में डाउनलोड कर सकते हैं। ऑल्दो मैं ये कहना चाहूँगा कि आप JPG में करें क्योंकि JPG आपका लाइट इमेज होती है और PNG हमें तभी यूज करनी चाहिए जब हमें ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड चाहिए। तो आप JPG में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस डाउनलोड करने के बाद एक टिप और मैं आप लोगों को देना चाहूंगा, क्योंकि जब भी आप YouTube के ऊपर कोई वीडियो डालते हैं या कोई इमेज एज अ थंबनेल डालते हैं तो इन दोनों चीजों के जो नाम है उसका भी बहुत बड़ा रोल होता है SEO के अंदर, या फिर आप कह सकते हैं कि YouTube में, जिससे वो इजीली YouTube उसको सर्च कर सकता है। तो बहुत सिंपल होता है, उसमें आपको कुछ भी नहीं करना। जैसे हमारा टाइटल हमको पता है और मेरी इमेज डाउनलोड हो गई है, तो गाइज ये मेरी इमेज आई है 5 बेनिफिट्स ऑफ मेडिटेशन। तो मुझे कुछ नहीं करना, सिंपल मुझे जो अपना टाइटल है उस टाइटल को मुझे अपने कॉपी कर लेना है। और गाइज थोड़ा सा आपको इसका नेम चेंज करना है और नेम में चेंज कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो भी आपका कंप्लीट टाइटल है उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और जो भी इसके अंदर स्पेसेस, और जो भी इसके अंदर स्पेसेस हैं उसको आप हाइफन से रिप्लेस कर देंगे। इस तरीके से आपकी इमेज का नाम तैयार हो गया। और सेम चीज मैं आप लोगों को बोलूंगा, जो आपकी वीडियो जिसको आप अपलोड करना चाह रहे हैं उसको भी आप इसी तरीके से इसका नाम चेंज कर दीजिए और ध्यान रखिएगा इसको आप स्मॉल केस में रखिएगा। तो ये दोनों चीजें आपको जरूर हेल्प करेंगी आपके वीडियो को जो YouTube के ऊपर रैंक कराने में। तो ये एक सिंपल सी ट्रिप थी जिसको आप यूज कर सकते हो YouTube में अपने वीडियो को रैंक कराने में। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कि आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप इसको शेयर कर सकते हो, तो it's very simple. यहाँ पे आपको ऊपर एक शेयर का बटन दिख रहा होगा, उस शेयर के बटन पे जब आप जाएंगे तो गाइज यहाँ पे share a link to edit होगा। तो यहाँ पे आप जब लिंक को कॉपी कर देंगे तो लिंक कॉपी हो जाएगा और आप इस लिंक को व्हाट्सएप से, ईमेल से, जिस भी तरीके से चाहें, जिसको भी आप भेजना चाहते हैं उससे आप शेयर करेंगे। एक बार इस चीज को ट्राई करके गाइस देखिएगा दो अकाउंट के अंदर और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या आपने जो लिंक शेयर किया था और जिसके पास आपने शेयर किया था उसने जब उस पर एडिट किया तो आपके जो इमेज थी या आपका जो ग्राफिक्स था उसके अंदर चेंज हुआ कि नहीं। तो जो भी चेंजेस वो वहां पे करेगा वो उसके पास ना सेव होकर के आप ही के पास रहेंगे और आप ही के ग्राफिक्स के अंदर सेव होगा। इनफैक्ट आपको ये भी बताएगा कि वो पर्टिकुलर यूजर के अकाउंट में ये एडिट मोड में ओपन है जब तक कि वो एडिट मोड में ओपन रहेगा। तो गाइज इस टिप का यूज करके आप बहुत इजीली जो अपने ग्राफिक्स हैं उनके अंदर अगर आप कुछ कराना चाहते हो, उसके अंदर कुछ चेंज कराना चाहते हो, या मान लीजिए किसी वजह से आप काम नहीं कर पा रहे हो तो आपको वो पर्टिकुलर वर्क किसी और को देना है जो आपका इनकम्प्लीट वर्क है, तो आप इस तरीके से उसको शेयर कर सकते हो और अपना वर्क कंप्लीट कर सकते हो जो कि आपके अपने अकाउंट में रहेगा और आप फ्यूचर में भी उसको इजीली एडिट कर पाओगे। इसके अलावा गाइज आप लोगों को समझ में आया कि किस तरीके से कितनी आसानी से हमने YouTube का एक थंबनेल तैयार किया। और मैं आप लोगों को 5 YouTube के थंबनेल के टेम्पलेट्स दे रहा हूं, आप नीचे दिए गए लिंक से उसको जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको टेम्पलेट्स कैसे लगे। और ये सारी जो टिप्स मैंने इस वीडियो में बताई हैं उनका आप डेफिनेटली यूज करिए और आपका वीडियो 100% रैंक होगा। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों से शेयर करिए और अभी तक आपने अगर YouTube channel subscribe नहीं करा है तो उसको तुरंत कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दीजिए। मैं आगे भी वीडियोस लेके आने वाला हूं, उसमें आपके लिए और काफी सारे गिव अवेज लेके आऊंगा जिससे कि आप वो गिव अवेज ले पाएं और उसको मिस ना करें। तो मेरे वीडियोस आप देखते रहिए। तो guys till we meet in next video, keep learning, keep growing.